अलो फ्रेंट्स नमस्कार कैसे हैं आप लोग आज का वीडियो फ्रेंट्स होने वाला है उन बिजनसमेन के उपर उन मेनुफेक्टर्स के उपर उन ट्रेडर्स के उपर उन रिटेलर्स के उपर जिनका बिजनस सक्सेस्फुल नहीं हो पा रहा है तो ऐसा क्या करें या किन चीजों पर focus करें ताकि उनका business जो है वो grow कर सके So इससे पहले कि हम इस series को start करें मैं आप सबसे request करूँगा कि आप मेरे channel author रवी शर्मा को subscribe करें So that आपको latest notifications मिल सकें सारे uploaded videos की Friends हम बहुत hard work करते हैं इस तरह के informative videos बनाने के लिए और हम ये कोशिश करते हैं कि आपका subscription पूरी तरह से आपके लिए फाइदे मन्द साबित हो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आप अगर manufacturer हैं तो सबसे पहले आपको सबसे पहली जो जरूरत होती है वो होती है cash की Right उस cash के base पर आप raw material purchase करते हैं So अगर मैं आपसे बात करूँ कि अगर आपको एक ये pencil बनानी है तो इसके लिए जो है आपको raw material जो है ये जो इसकी wood लगी हुई है ये और इसका lead जो है ये ये चीज आपको चाहिए और color चाहिए So इसको आपको buy करने के लिए आपके पास में cash होना चाहिए So या ये भी संभव है कि आपको भी जो है सामने वाले से credit मिले तो आप ये कोशिश करें कि आपको जो है number of credit days जो है वो higher side में मिले So that आपको उस credit का भुकतान करने का sufficient समय मिल सके लेकिन दोस्तों यहाँ मैं आपसे एक बात जरूर बोलूँगा कि आप अपनी credibility यानि कि market में जो आपकी reputation है वो पैसे देने के मामले में भी बहुत ही उमदा और अच्छी रखें इससे होगा ये क्योंकि हमारी market ये बहुत छोटी है दोस्तों आप अगर market में credible इंसान हैं आप किसी से कोई उधार लेकते हैं आप उधार लेकर के क्योंकि business करना है तो उधार देना भी पड़ेगा और उधार लेना भी पड़ेगा लेकिन इस philosophy को बिल्कुल ध्यान में रखे हैं कि अगर आप उधार लेते हैं तो उधार को तए शुदा जो आपने समय लिया है वक्त लिया है credit days लिये हैं उसके अंदर जो है वो repay करना सीखें इससे होगा ये कि आपकी market में credibility बनेगी आपकी साथ बनेगी आपकी popularity बनेगी और इससे आपको business करने में orders मिलने में और आपको सामने वाले से जो credit days मिलेंगे उन सब में बहुत help मिलेगी राइट दूसरी बाद जब आपके पास raw material आजाता है तो friends आपका एक ही समय में जो है pencil बनके तयार नहीं हो जाती और ये उसके अंदर paint नहीं हो जाता वो बिल्कुल तयार नहीं हो सकता है कि पहले दिन ये pencil का structure तयार किया जाए और उसके अंदर lead डले दूसरे दिन जो है इसका finishing work हो इसके अंदर color और designing सारे काम जो हो और दूसरे दिन ये pencil बनकर के तयार हो तो जो कुछ समय के लिए जो है आपका raw material जब machine के उपर चड़ता है तो वो work in process stage में जाता है तो उसके बाद जो आपका operating cycle है वो shift होता है finished goods की और यानि कि आपकी finished goods जैसे कि मैं अगर ये pencil की बात कर रहा था तो आपकी pencil जो है बनकर के तयार हो गई है अब ये आपने ध्यान रखना है कि आपका raw material से work in process work in process से finished goods बनने के बीच में का जो समय है वो समय भी ज़्यादा मतलब की over न लग जाए इससे होता ये है कि आप कई बरी ध्यान नहीं देते होंगे लेकिन being a manufacturer आपका पैसा उतने time के लिए capital आपका block हो जाता है और फिर आपको जो funds है उसकी realization में भी देरी होती है यानि कि आपको पैसा वापसी में भी देरी होती है देखिए दोस्तों जितनी जल्दी raw material convert होगा और फिर sale होगा उतनी ही जल्दी आप expect करेंगे कि वो दुबारा से आपको business में पैसा generate करेगा so operating cycle को बड़े ध्यान से समझी जब आपने cash आपके पास आया आपने bank से cash लिया या आपका अपना cash है वो cash से आपना raw material बाइक किया raw material को आपने machine में process करना शुरू किया तो वो कुछ समय के लिए work in process stage में आया उसके बाद वो finally बन करके finished goods के रूप में convert हुआ तो finally अब जब finished goods बन जाती है तो एक बहुत important काम आता है वो ये है कि आपको अब इस product को market में बेचना है अब बेचने के दोस्तों दो जरिये हैं पहला जरिया जिसको option one बोलेंगे वो ये है कि आप इस product को market में cash sale करें अब जब आप किसी को ये product sale करके और वो भी एक wholesaling करके एक बड़े chunk में बड़ा order के रूप में अगर आप sale करना चाहते हैं तो सामने वाला आपसे एक cash discount की उमीद रखेगा तो ऐसे में आप option one को choose करें और cash discount दे करके तुरंत जो है cash जो है आप प्राप्ट कर सकते हैं पा सकते हैं और वो cash दोबारा से business में invest करके अपने profit को multiply कर सकते हैं दोस्तों cash sale करना करते वक्त अगर आपको cash discount थोड़ा देना पड़ जाता है तो मैं कहता हूँ आज के scenario में ये एक बहुत ही अच्छा जो है alternate है लेकिन ये scenarios 100% नहीं होते friends आज का scenario ये बन चुका है क्योंकि market में recession के दौर जो है वो जारी हो गए हैं कभी market नीचे आती है कभी उपर आती है generally market का trend नीचे की तरफ रहता है competitions बहुत हाई है foreign market से जो है product सस्ते rates में आ रहे हैं China जैसी countries जो है dump कर रही है माल इंडिया में बहुत ही cheaper rates में तो ऐसे में compete करना बहुत मुश्किल हो जाता है तो जैसे ही आपका finished goods जो है बन करके तयार होता है आपको उसका जो है आजकल का जो scenario हो गया है कि लोग माल आपका big तो जाता है लेकिन वो सामने वाला जो है वो आपसे कुछ credit days की expectation रखता है वो कहता है कि आप मेरे को माल जितना दो दे दो लेकिन मैं आपको payment जो है 45 days से 180 दिनों का जो market trend है generally जो बन चुका हुआ है in fact आजकल 90 दिन का market जो है credit days जो है वो बन चुके हुए है तो वो भी कई वरी extend हो जाते हैं तो इतनी देर तक जो है जैसे ही आप sell करते हैं उधार पे तो आपके debtors बन जाते हैं और वो debtors जो है आपकी payment जो है उसको block कर देते हैं और वो ही payment आपको 90 दिन 120 दिन कई वरी 180 दिन तक जो है और इससे भी जादा कई वरी जो है आपकी payment अठकी रह जाती है तो होता यह है कि ये payment तो आपकी block हो गई अब आपकी अगली change जो माल बनने की चलनी थी उसके लिए फिर से आपको cash की जरूरत होती है और फिर आपको जो है बैंक से जादा पैसा उधार CC cash credit limit के रूप में या फिर किसी loan के रूप में लेना पड़ता है ताकि आप अपनी इस operating cycle को जो है वो लगतार चलाते रहें इसमें दोस्तों आपके जो fixed खर्चे हैं जैसे कि आपके employees के खर्चे आपके building के खर्चे आपके maintenance के खर्चे आपके बाकी जो electricity के खर्चे इस तरह के जो आपके variable expenses हैं वो तो चली रहे होते हैं तो यह होगी manufacturing की बात इसमें क्या सुझाव होंगे इसके उपर मैं आऊँगा पर इससे पहले मैं आपको retailer या trader के बारे में भी बता दूँ retailer के एक comfort zone यह होता है कि retailer generally bunny बनाया finished goods जो है वो market से उठाता है तो उस case में भी उसको credit days मिलते हैं तो वो जो है सीधा जैसे यह मैंने pencil जो है market में cash दे करके या credit में खरीद तो ली अब वो स्करीद करके मैंने इसके उपर कुछ margin जैसे की 15%, 20%, 25% का margin रख करके आगे मैंने जो है जो है वो sell करी तो यह हो गया trader या retailer का cycle अब यह sale भी cash sale हो सकती है जिसमें मेरे को हाथों हाथ पैसा आ जाता है और दूसरा हो सकता है कि मेरे को credit sale करनी पड़ रही है जिसमें generally retailer के case में 30 दिन से 90 दिन का credit period अमूमन on average चलता है तो basically आज की days में जो है businesses जितने भी failure हो रहे हैं उनका एक खास reason यह है कि business failure का जो main reason मैं कहूं वो यह है कि आपका जो यह जो आप जो उधार पे जो माल finished goods देते हैं market में उसकी recovery जो है वो timely ना हो पाना तो यह recovery नहीं हो पाती है और automatically जो है आपका operating cycle जो है वो disturb हो जाता है और यह operating cycle अगर एक बरी disturb हो जाए तो businesses को बंद करने तक की नौबत आ सकती है तो आएए अब मैं आपको कुछ steps बताता हूँ remedifications बताता हूँ जिससे आप इन चीजों को avoid करके अपने business को growth की तरफ ले जा सकते हैं पहला number one उपाए cash discount दोस्तों better option है अगर आप अपने इस product को finished goods को market में cash discount दे करके बेच सकते हैं हो सकता है कि आपका margin थोड़ा कम हो जाए लेकिन advantage यह होगा कि आपका पैसा तुरंत recover हो जाएगा और आप उसको जो है दुबारा से business में deploy कर सकते हैं इसके अलावा जो आपको एक और फाइदा यह होता है कि आ कई cases में बड़े बड़े houses को supply दी होती हैं बड़े बड़े orders दी होते हैं वो किसी reason से जो है वो defalter हो जाते हैं और एक लंबी चौड़ी payment जो है वो stuck हो जाती है तो वो भी जो है खत्रा जो है cash discount के case में जो है बिलकुल ही zero हो जाता है दूसरी बात जब किसी को भी आप market में उधार देते हैं देखिए बिना उधार दिये आपका business आज की date में चल नहीं सकता जब भी आप credit days देते हैं तो आप सामने वाले की market reputation यानि कि उसकी market credibility जरूर चेक करें हो सकता है कि उसके साथ में जो लोग deal कर रहे हैं उनसे आप indirect चेक कर सकते हैं कि मैं इस person को जो है इस purchaser को माल जो है देने लगा हूँ आपके इसके बारे में क्या मत है क्या राय है आपक करिए दूसरा आपके जो previous orders की payment आपके जो है वो आ गई होनी चाहिए तभी जो है आप अपना next order जो है उसको execute करें अगर party अच्छी है तो कम से कम आप ये जरूर इंशोर करें कि आपका 50 से 60% तक का आपके previous order का पैसा आपको realize हो गया होना चाहिए उससे previous order के पैसे तो आई ही गए होने चाहिए इसमें कोई doubt की बात नहीं है ठीक है दोस्तों relationship matter करती है लेकिन आप rules of business को defeat ना करें relationship को business से थोड़ा सा अलग रखें आप उसमें थोड़ा comfort zone आपको देना पड़ेगा जो व्यक्ति आपके साथ में पिछले 30 सालों से जो है आपके साथ में business आपसे माल ले रहा है और आपसे जुड़ा हुआ है तो कहीं न कहीं आपको उसको जो है credit days का advantage देना पड़ता है लेकिन यहां भी ऐस ये ध्यान बेर रखें कि आप कभी भी बहुत बड़ी रकम जो है उस व्यक्ति के पास जो है वो अपने orders उसके orders को भुगताने के लिए यानि कि उस उसको supply करके एक बड़ा पैसा उसके पास कभी ना फजाए ऐसे बहुत सारे instances देखने को मिले है जब businesses fail हो गए है बड़े बड़े businesses बड़ी बड़ी parties default कर गई है और ऐसे में जिल लोगों ने उनको माल supply किया credit days दिये जो 25-25-30-30 सालों से जुड़े हुए थे वो भी अपना business में एक बहुत बड़ा loss थाने को मजबूर हो गए दोस्तों आपके business का कभी भी सारी supply एक ही जगा पर ना रखें ऐसा ना करें कि आपकी अगर जो है पांच लाकी जो है सेल हो रही है तो उसमें चार लाकी सेल सिर्फ एक ही party को हो रही है और उसमें भी आपके credit days जो है वो higher side में है because वो party आप से 15, 20, 25 सालों से जुड़ी हुई है ऐसे में आप एक बहुत बड़े risk zone में रहते हैं तो आपको मैं इसमें एक example share करना चाहूँगा IDFC First Bank का जो IDFC First Bank में convert होने के पहले जिनकी strategy जो है wholesale lending की तरह थी यानि कि वो बड़े-बड़े houses को बड़े-बड़े जो ह वो loans और बड़े-बड़े जो है उधार के रूप में पैसा देते थे ऐसे में हुआ ये कि बड़े-बड़े houses जैसे कि मैं बात करूँ Vodafone Idea जैसे जो institutions हैं बड़ी-बड़ी उस टाइम की दिगज कंपनिया थी उनके पास में ऐसे-इसे बड़े-बड़े houses को पैसा दिया और कहीं न कहीं उनके पैसे को जो है वहाँ पे जो है किसी रीजन से उनकी financial difficulties के चलते उनका पैसा stuck हुआ तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि फिर उन्होंने जो IDFC first bank में convert होने के बाद में उन्होंने अपनी strategy बदली और अपने पैसे को retail lending में लगाया यानि कि अगर उनके पास में अगर 5 रुपए हैं तो उन्होंने 5 रुपए को 5 हिसों में बाटना बहतर समझाए ना कि 5 रुपए को एक व्यक्ति को देना और वो भी जो है ऐसे व्यक्ति को देना जो बहुत ही रसूकदार और powerful व्यक्ति है और किसी case में अगर वो व्यक्ति ने जो है payment देने में कोई आना कानी की तो ऐसे case में जिस व्यक्ति ने उसको credit days दिये हैं उसका जो है पूरा का पूरा business जो है उस take पर आ जाता है खत्रे में आ जाता है तो यह थी कुछ बात हैं जो आपको अपने business को start करते वक्त या आप एक business कर रहे हैं successful business की तरफ proceed करना चाहते हैं तो यह कुछ बात हैं जिनका आपको ध्यान रखना चाहिए आशा करता हूँ कि यह बात हैं आपके लिए फायदे मन साबित होंगी सो दोस्तों फाइनली मैं आप लोगों से यह गुजारिश करूँगा request करूँगा कि मेरे चैनल और रवी शर्मा को जरूर से subscribe करें thanks for watching and take very good care of yourself thank you